Hello guys, welcome to series X, एक ऐसा गेमिंग चैनल जहां मैं आप सबको गेमिंग Story Hindi में एक्सप्लेन करता हूं। और आज मैं आप सबको life is a strange game की स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। सो, बिना टाइम वेस्ट करते हुए let's begin. So guys, life is a strange की स्टोरी एक फिक्शनल टाउन आर्केडिया बे पर सेट है। तो इस स्टोरी की शुरुआत में Max कॉफील्ड नाम की एक लड़की एक बहुत बड़े टोर्नेडो को आर्केडिया बे शहर की ओर अप्रोच करता हुआ देखती है, लेकिन तभी Max को होश आता है और वो अपने आप को क्लासरूम में पाती है। It means उसने अभी जो कुछ भी देखा वो बस एक बुरा सपना था। यहाँ Max आगे चल के एक वेल नोन फोटोग्राफर बनना चाहती है और इस ड्रीम को पूरा करने Max ब्लैकवेल एकेडमी में फोटोग्राफी क्लासेस अटेंड करती है। यहाँ Max मार्क जेफरसन नाम के एक मशहूर फोटोग्राफर की क्लासेस अटेंड करती है। क्लास खत्म होने के बाद Max अपने टीचर मार्क जेफरसन को अपना फोटो सबमिट करती है ताकि वो एवरीडे हीरो नाम के एक फोटो कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सके, जिसे जीतने पर करियर किक स्टार्ट होगा। क्लास से निकलने पर Max नोटिस करती है कि ब्लैकवेल एकेडमी के चारों तरफ रेचल एम्बर नाम की एक लड़की का मिसिंग पोस्टर छपा हुआ है। Max फ्रेशअप होने वॉशरूम जाती है, जहां वो एक ब्यूटीफुल बटरफ्लाई की फोटो क्लिक करती है। इस दौरान वॉशरूम में नेथन स्कॉट नाम का एक लड़का एंटर करता है और तभी एक अननोन लड़की नेथन को फॉलो करते हुए वॉशरूम के अंदर आती है। इस दौरान दोनों इस बात से बेखबर हैं कि Max भी वॉशरूम में मौजूद है। इस बीच वो नीले बालों वाली अनजान लड़की नेथन को ब्लैकमेल करने लगती है। गुस्से में नेथन गन निकाल लेता है और गलती से नेथन से गोली चल जाती है। गोली उस अनजान लड़की को लग जाती है और वो मारी जाती है। Max ये सब होता देख लेती है और वो नेथन को रोकने की कोशिश करती है, बट सडनली एक बार फिर Max की आंख फोटोग्राफी क्लास में खुलती है। यहाँ Max रियलाइज करती है कि समहाउ उसके पास टाइम को रिवाइंड करने की एबिलिटी है, जिसके बाद Max वॉशरूम दोबारा जाती है, लेकिन इस बार गोली चलने से पहले Max फायर अलार्म बजा देती है, जिससे उस अननोन लड़की की जान बच जाती है। कुछ समय बाद Max कैंपस के बाहर ब्लैकवेल एकेडमी के सिक्योरिटी गार्ड के साथ केट मार्स को देखती है। यहाँ सिक्योरिटी गार्ड किसी बात को लेकर केट को धमका रहा है, लेकिन Max के इंटरवीन करने पर सिक्योरिटी गार्ड वहाँ से चला जाता है, जिसके बाद Max अपने फ्रेंड वेरन के पास फ्लैश ड्राइव वापस करने पहुंचती है। यहाँ वेरन Max को पसंद करता है। दोनों के कन्वर्सेशन के बीच नेथन वहां आकर एग्रेसिवली Max से क्वेश्चन करता है कि वो वॉशरूम में छुपकर क्या कर रही थी और उसने कुछ देखा या नहीं। इतने में नीले बालों वाली अनजान लड़की वहां आ जाती है और हमें पता चलता है कि वो लड़की कोई और नहीं बल्कि Max की बचपन की दोस्त Chloe एलिजाबेथ प्राइस है।
Max Chloe की कार में बैठकर फौरन वहां से निकल जाती है। रास्ते में दोनों आपस में बातें करते हैं और हमें पता चलता है कि पाँच साल पहले Max अर्केडिया बे छोड़कर सिएटल चली गई थी और इन पाँच सालों में दोनों ही एक दूसरे से टच में नहीं थे। दोनों साथ मिलकर टाइम स्पेंड करते हैं और यहाँ हमें पता चलता है कि Max के सिएटल जाने के बाद Chloe और रेचल एम्बर काफ़ी अच्छे दोस्त बन गए थे। वही रेचल एम्बर जिसकी मिसिंग पोस्टर ब्लैकवेल एकेडमी के चारों तरफ लगी है और वो Chloe ही है जिसने रेचल की मिसिंग पोस्टर ब्लैकवेल एकेडमी के चारों तरफ लगाई है। Chloe Max को बताती है कि छः महीने पहले रेचल अचानक गायब हो गई और क्योंकि पिछले महीने Max का बर्थडे था, इसीलिए Chloe Max को अपने पिता विलियम प्राइस, जो एक कार एक्सीडेंट में मर चुके हैं, उनका कैमरा Max को गिफ्ट कर देती है और अपने पास बटरफ्लाई फोटो को रख लेती है, जिसे स्टोरी की शुरुआत में Max ने वॉशरूम में क्लिक किया था। और यहाँ हमें पता चलता है कि Chloe के स्टेप फादर, जिनका नाम डेविड मैथसन है, वो ब्लैकवेल एकेडमी में हेड ऑफ सिक्योरिटी ऑफिसर हैं और यहाँ डेविड सर्वेलेंस कैमरा की मदद से ब्लैकवेल एकेडमी के स्टूडेंट्स पर जासूसी करता है और उन पर निगरानी रखता है और उनसे जुड़ी सीक्रेट फाइल मेंटेन करके अपने पास रखता है। कुछ समय बाद दोनों लाइट हाउस के पास हैंग आउट करने जाते हैं और यहाँ Max इस जगह को रिकॉग्नाइज कर लेती है। ये वही जगह है जिसे Max ने अपने विजन में देखा था। यहाँ Chloe Max को रिवील करती है कि एक रात पार्टी में नेथन ने उसके ड्रिंक में नशे की दवाई मिलाकर उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की, लेकिन वो बच के भागने में कामयाब रही और इसी बात को लेकर Chloe नेथन को ब्लैकमेल कर रही है। दोनों की कन्वर्सेशन के बीच अचानक Max को एक बार फिर विजन आता है, जहां वो उसी टोर्नेडो को देखती है जो अर्केडिया बे की तरफ बढ़ रहा है। लेकिन यहाँ Max के हाथ एक न्यूज़पेपर लगता है जिसमें ग्यारह अक्टूबर की तारीख है, जो ठीक चार दिन दूर है। इतने में Max को होश आता है और वो Chloe को बताती है कि उसने अभी क्या देखा और अपने पावर्स के बारे में रिवील करती है। इतने में बर्फ पड़ने लगती है जबकि वेदर काफ़ी गर्म है। अगले दिन दोनों डाइनर नाम के एक रेस्टोरेंट में मिलने का प्लान बनाते हैं, जहां Chloe की मां काम करती है। दोनों Chloe के सीक्रेट हैंगआउट लोकेशन जंकयार्ड जाते हैं, जहां Chloe अपने स्टेप फादर की चुराई हुई गन और Max की रिवाइंड पावर्स के साथ थोड़ा फन करते हैं। अपनी पावर्स ज़्यादा यूज़ करने की वजह से Max को नोज़ ब्लीडिंग होती है और वो बेहोश हो जाती है, जहां उसे एक बार फिर विज़न आता है और विज़न में वो टोर्नेडो को अर्केडिया बे की तरफ बढ़ता हुआ देखती है, जिसके बाद उसे होश आता है। इतने में वहाँ लोकल ड्रग डीलर फ्रैंक आ जाता है। यहाँ हमें पता चलता है कि Chloe ने फ्रैंक से तीन हज़ार डॉलर उधार लिए थे ताकि वो अपनी ट्रक को रिपेयर कर सके और उसी पैसे को वापस लेने फ्रैंक वहाँ आया है।
लेकिन Chloe नोटिस करती है कि फ्रैंक के हाथ में वो ब्रेसलेट रेचल का है और इस बात को लेकर दोनों में बहस हो जाता है और फ्रैंक पैसा लौटाने की आखिरी डेट देकर वहां से चला जाता है। जिसके बाद अपनी क्लासेस अटेंड करने Max ब्लैकवेल एकेडमी पहुंचती है। यहाँ Max नोटिस करती है कि किसी बात को लेकर केट बहुत ज़्यादा अपसेट है। असल में केट के अपसेट होने की वजह एक वायरल वीडियो है। पार्टी के दौरान नशे में केट ने कई लोगों को किस किया और ये वीडियो पूरी ब्लैकवेल एकेडमी में वायरल हो गया और इस बात को लेकर केट काफ़ी टेंस है। क्लास के दौरान पूरी एकेडमी में हल्ला शुरू हो जाता है और सभी क्लास के बाहर जमा हो जाते हैं और Max केट को सुसाइड करता हुआ विटनेस करती है। केट की जान बचाने Max टाइम को रिवाइंड करती है, बट समहाउ Max टाइम को पॉज कर देती है। जिसके बाद Max रूफ टॉप पर पहुंचकर केट को सुसाइड ना करने के लिए कन्विंस करती है। यहाँ हमारे चॉइस के हिसाब से या तो केट सुसाइड कर लेती है या फिर Max केट को बचाने में कामयाब रहती है। उसी दिन रात को Max और Chloe Chloe के स्टेपडैड से की चुराकर ब्लैकवेल एकेडमी के प्रिंसिपल ऑफिस में चोरी छुपकर घुसते हैं, जहां वो नेथन प्रेस्कॉट से जुड़ी कुछ फाइल्स चुराते हैं। उन्हें नेथन की फाइल में रेचल एम्बर की एक वियर्ड फोटो के साथ the dark room नाम की एक जगह के बारे में कुछ मिलता है, जिसके बाद वो बिना सिक्योरिटी ऑफिसर के हाथ आए एकेडमी से भाग निकलते हैं। अगले दिन Chloe की माँ जॉयस Max को Chloe और Max की एक बचपन की फोटो देती है और दोनों Chloe के लेट फादर विलियम प्राइस के बारे में बातें करते हैं, जो कार एक्सीडेंट में मारे गए थे। यहाँ क्योंकि डेविड ब्लैकवेल एकेडमी के स्टूडेंट्स पर नज़र रख रहा है, इसीलिए Max चोरी छुपके डेविड के लैपटॉप में Chloe से जुड़ी कुछ फाइल्स और इन्फॉर्मेशन ढूंढती है। डेविड के लैपटॉप से Max को पता चलता है कि रेचल अक्सर फ्रैंक से मिला करती थी, जिसके बाद दोनों टाइम पावर का यूज़ करके फ्रैंक से उसकी आरवी की कीज चुराते हैं। आरवी के अंदर पहुंचने पर उन्हें इस बात से जुड़ा और एविडेंस मिलता है कि रेचल और फ्रैंक एक दूसरे को डेट कर रहे थे और दोनों रिलेशनशिप में थे। ये जानकर Chloe को बहुत दुख होता है क्योंकि रेचल उसकी बहुत अच्छी दोस्त थी, फिर भी रेचल ने ये बात उससे छुपाया। Max अपने रूम में जाती है जहां वो अपनी और Chloe की बचपन की फोटो को देखती है, बट सडनली Max को फोटो में से आवाज़ें आने लगती हैं। Max फोटो पर फोकस करती है। समहाउ Max समय में पीछे चली जाती है, ठीक उसी दिन जिस दिन उस फोटो को क्लिक किया गया था, और ये वही दिन है जिस दिन Chloe के फादर विलियम का कार एक्सीडेंट हुआ था जिसमें वो मारे गए थे। लेकिन फिर दोबारा ऐसा ना हो, इसीलिए Max कार की चाबी को छुपा देती है, जिस वजह से विलियम को बस का यूज़ करके काम पर जाना पड़ता है और विलियम का एक्सीडेंट होने से बच जाता है। लेकिन जब Max प्रेजेंट में लौटती है तो वो देखती है उसके ऐसा करने की वजह से एक अल्टरनेट रियलिटी क्रिएट हो चुकी है जहां सब कुछ अलग है। जैसे Max वोर्टेक्स क्लब की मेंबर है जो वो रियल टाइमलाइन में नहीं थी, वेरन स्टेला को डेट कर रहा है और ब्लैकवेल एकेडमी का बस ड्राइवर डेविड है। अल्टरनेट रियलिटी को देखकर Max अब Chloe को लेकर टेंशन में है और वो फौरन Chloe के घर पहुंचती है। Chloe के घर पहुंचने पर विलियम Max को welcome करता है, बट यहाँ Chloe को देखकर Max पूरी तरह शॉक हो जाती है। टाइमलाइन में किए गए छेड़छाड़ की वजह से कुछ ऐसे सेट ऑफ इवेंट ट्रिगर हो जाते हैं जिस वजह से विलियम की बजाय Chloe का कार एक्सीडेंट हो जाता है, जिस वजह से Chloe का पूरा शरीर पैरालाइज हो जाता है। Chloe को इस हाल में देखकर Max को बहुत दुख होता है और इस टाइमलाइन में Max Chloe से पाँच साल बाद मिल रही है। यहाँ Max को पता चलता है कि Chloe की तबीयत दिन पे दिन और ख़राब होती जा रही है और Chloe के मेडिकल एक्सपेंसेस की वजह से उसकी फैमिली कर्जे में है, जिस वजह से Chloe चाहती है कि Max उसे मॉर्फिन की हाई डोसेस देकर उसकी पेनफुल लाइफ को ख़त्म कर दे। यहाँ Max एक बार फिर उस फोटो पर फोकस करके ठीक उसी मोमेंट पर पहुंच जाती है और इस बार वो कार की चाबी नहीं छुपाती, जिस वजह से विलियम का कार एक्सीडेंट हो जाता है and he is no more. और प्रेजेंट में लौटने पर Max देखती है अब सब कुछ पहले की तरह नॉर्मल हो चुका है और अब Chloe बिल्कुल ठीक है। जिसके बाद दोनों अपनी इन्वेस्टिगेशन आगे कंटिन्यू करते हैं, जहां वो नेथन के रूम से उसका फ़ोन चुराते हैं और फ्रैंक से उसके क्लाइंट की लिस्ट लेकर दोनों घर लौटते हैं। और अब नेथन के फ़ोन, डेविड की फाइल्स और फ्रैंक के क्लाइंट लिस्ट का यूज़ करके उन्हें एक फार्म हाउस के बारे में पता चलता है जहां कुछ समय से नेथन टाइम स्पेंड कर रहा है। दोनों फार्म हाउस पहुंचते हैं, जिसके अंदर जाने पर उन्हें एक हिडन अंडरग्राउंड बंकर मिलता है। बंकर के अंदर जाने पर वो the dark room पहुंचते हैं, जिसके अंदर काफ़ी क्रीपी फोटोग्राफी सेटअप है और फोटोग्राफी से जुड़ी कई इक्विपमेंट्स हैं। वहाँ उन्हें एक कैबिनेट में रेड कलर की स्पाइरल बाइंडिंग मिलती है, जिसमें कई रैंडम लड़कियों का नाम लिखा है जो मोस्ट प्रोबेबली ब्लैकवेल एकेडमी के स्टूडेंट्स हैं। उनमें से Max और Chloe तीन स्पाइरल बाइंडिंग उठाते हैं, जिस पर रेचल, केट और विक्टोरिया का नाम लिखा है। यहाँ विक्टोरिया का स्पाइरल बाइंडिंग खाली है, लेकिन रेचल और केट की स्पाइरल बाइंडिंग में दोनों की वियर्ड और क्रीपी फोटो है। फोटो में दोनों ही ड्रग्स के नशे में हैं और उनके हाथ पैर को बांधकर उनका फोटो लिया गया है।
उनमें से एक फोटो को देखकर लग रहा है कि रेचल की डेड बॉडी जंकयार्ड में पड़ी हुई है। Chloe फौरन जंकयार्ड की तरफ बढ़ती है और फोटो में देखे गए स्पॉट पर खुदाई करने पर उन्हें रेचल की डेड बॉडी मिलती है जो डिकम्पोज होने लगी है। उन्हें लगता है कि नेथन लड़कियों को टारगेट कर रहा है, इसीलिए दोनों ब्लैकवेल एकेडमी जाते हैं जहां Vortex Club end of the world नाम से एक पार्टी ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और किसी रीज़न से हम आसमान में दो मून को देखते हैं। पार्टी के दौरान वेरन Max के साथ एक सेल्फी लेता है और पार्टी में विक्टोरिया Max को बताती है कि नेथन मिसिंग है। इस दौरान मार्क जेफरसन विक्टोरिया को एवरीडे हीरो कॉन्टेस्ट का विनर डिक्लेयर करते हैं। इस बीच Chloe को नेथन का टेक्स्ट मैसेज आता है जिसमें वो मेंशन करता है कि वो रेचल से जुड़े सारे एविडेंस को ख़त्म कर देगा, जिस वजह से दोनों फौरन जंकयार्ड पहुंचते हैं और वो देखते हैं कि रेचल की बॉडी अब भी वहीं है। बट सडनली कोई पीछे से Max को बेहोशी का इंजेक्शन मार देता है और Chloe को शूट कर देता है। धीरे धीरे Max अपनी कॉन्शियसनेस लूज करने लगती है और वो जेफरसन को अपने सामने देखती है। जब Max को होश आता है तो वो अपने आप को the dark room में बंधा हुआ पाती है। अपनी पावर्स का यूज करके Max अपने सामने रखे फोटोज की मदद से डिफरेंट इवेंट पर जंप करती है, जिसमें से एक इंटरेक्शन में जेफरसन Max को रिवील करता है कि रेचल की मौत एक्सीडेंटली नेथन के हाथों ड्रग ओवरडोज से हुई थी और जेफरसन ने नेथन को जान से मारकर उसकी बॉडी को दफना दिया है। कॉन्वर्सेशन के बीच जेफरसन Max के पास उसकी डायरी फेंक देता है और लकीली उस डायरी में Max की वही सेल्फी है जो स्टोरी के शुरुआत में Max ने जेफरसन के क्लास में क्लिक की थी। Max अपनी फोटो का यूज करके उस मोमेंट पर पहुंच जाती है और इस बार Max डेविड को टेक्स्ट करके जेफरसन और the dark room के बारे में सारी बातें बता देती है, जिससे जेफरसन और नेथन अरेस्ट हो जाते हैं और Max एवरीडे हीरो कॉन्टेस्ट जीत जाती है। जिसके बाद Max की आंख प्लेन में खुलती है जहां वो आर्ट गैलरी इवेंट अटेंड करने सैन फ्रांसिस्को के लिए निकल चुकी है। जेफरसन अरेस्ट हो चुका है, Chloe जिंदा है और अब सब कुछ नॉर्मल है। Max art gallery event attend करती है जहां सारे कॉन्टेस्ट विनर फोटोज को फीचर किया गया है, जिसमें से एक फोटो Max की भी है। बट सडनली नोज ब्लीडिंग के साथ Max को एक बार फिर टोर्नेडो विजन आता है। Max Chloe को कॉल करती है और वो रियलाइज करती है कि असल में वो विजन रियल है और टोर्नेडो आर्केडिया बे की तरफ बढ़ रहा है। ये देखकर कि अब भी कुछ फिक्स नहीं हुआ, Max अपनी विनिंग फीचर्ड फोटो के पास जाकर टाइम में पीछे जाती है, Max अपनी एवरीडे हीरो कॉन्टेस्ट वाली फोटो फाड़ देती है, बट उससे कुछ फ़ायदा नहीं होता। Max को नोज ब्लीडिंग होती है और उसकी आंख डार्क रूम में खुलती है और इस बार जेफरसन उसकी डायरी जला देते हैं। लेकिन इस बार इससे पहले वो मारी जाती, डेविड सही समय पर वहां आ जाता है और Max की मदद से डेविड जेफरसन को पकड़ लेता है। बट अब भी यहाँ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, वो ये कि इस टाइमलाइन में Chloe मर चुकी है और किसी भी हाल में Max को अपनी फ्रेंड Chloe की जान बचानी है। पार्टी के दौरान वेरन ने Max के साथ एक सेल्फी ली थी और उसी फोटो के लिए Max वेरन को कॉल करती है। वेरन की फोटो का यूज़ करके Max उस समय में टाइम जंप करती है जिस दिन Vortex Club end of the world party organise कर रहे थे। यहाँ Max Chloe को वो सारी बातें बता देती है कि आगे जाके उनके साथ क्या होगा अगर नेथन को ढूंढने वो पार्टी में जाते हैं। पार्टी में जाने के बजाय दोनों लाइट हाउस की तरफ बढ़ते हैं, बट रास्ते में Chloe एक बार फिर बेहोश हो जाती है, जहां Max कई ड्रीम सीक्वेंस को एक्सपीरियंस करती है, जिसके बाद Max को होश आता है और वो Chloe के साथ लाइट हाउस पर है और टोर्नेडो सीधा अर्केडिया बे की तरफ बढ़ रहा है। Max Chloe को बताती है कि टोर्नेडो का अर्केडिया बे को अप्रोच करने की वजह वो खुद है, उसके द्वारा टाइमलाइन में किए गए छेड़छाड़ की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। Max ने Chloe को मरने से बचाया, जिस वजह से टोर्नेडो एग्जिस्टेंस में आया और कुछ ही समय में पूरा अर्केडिया बे तबाह हो जाएगा। Chloe Max को बताती है कि अर्केडिया बे के लोग इस फेट को डिजर्व नहीं करते और Max को उसकी बजाय अर्केडिया बे को बचाना चाहिए। Chloe Max को बटरफ्लाई फोटो देती है, जिसे Max ने स्टोरी की शुरुआत में वॉशरूम में क्लिक किया था, और अब Chloe चाहती है कि Max फोटो का यूज़ करके समय में पीछे जाए और उस मोमेंट में नेथन के हाथों Chloe का खून होने दे, जिससे टाइमलाइन अल्टर नहीं होगा और टोर्नेडो एग्जिस्टेंस से मिट जाएगा और सब कुछ बैक टू नॉर्मल हो जाएगा। और अब चॉइस हमारे ऊपर है, या तो हम Chloe को सेक्रीफाइस करके अर्केडिया बे को बचा सकते हैं या फिर अर्केडिया बे को सेक्रीफाइस करके Chloe को बचा सकते हैं। चॉइस के मुताबिक हम डिफरेंट एंडिंग एक्सपीरियंस करेंगे। अगर हम Chloe को बचाते हैं तो टोर्नेडो पूरी अर्केडिया बे को तबाह कर देगा, जिसके बाद Chloe और Max तबाह हो चुके अर्केडिया बे को छोड़कर चले जाते हैं। और अगर हम Chloe को सेक्रीफाइस करते हैं तो वॉशरूम में नेथन के हाथों Chloe मारी जाती है, जिसके बाद नेथन डेविड के द्वारा अरेस्ट कर लिया जाता है और डार्क रूम की वजह से जेफरसन भी पुलिस के हाथों पकड़ा जाता है, जिसके बाद Max Chloe की फ्यूनरल को अटेंड करती है। फ्यूनरल में Chloe की माँ, डेविड, वेरन और ब्लैक एकेडमी के कुछ और स्टूडेंट्स भी फ्यूनरल को अटेंड करने आते हैं और ये सब फ्रैंक दूर से देख रहा है।
तभी एक ब्लू बटरफ्लाई Chloe के कॉफिन पर आकर बैठती है और स्टोरी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। यहाँ मुझे लगता है कि ब्लू बटरफ्लाई Chloe को रिप्रेजेंट करती है और यहाँ मेरे हिसाब से Chloe का मरना एक कैनन एंडिंग है। सो गाइज, कमेंट करके आप सब बताइए कि आप Chloe को सेक्रीफाइस करते या फिर अर्केडिया बे को। और अगर इस वीडियो पर रिस्पॉन्स अच्छा आया तो मैं Life is a Strange Before the Storm और Life is a Strange two पर भी स्टोरी कवर करूंगा। अगर आप सबको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अगर आप सब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप सबको मेरा कंटेंट पसंद है तो आप सब Patreon, PayTM या फिर JOIN BUTTON के थ्रू series x channel को सपोर्ट कर सकते हैं। सो गाइज, इसी के साथ मैं मिलता हूं आपसे मेरी अगली वीडियो में। Till then keep watching, keep supporting Series X. I am out.